नमस्कार स्वागा थे आप सभी का मैं हूं हितेश व्यास अपना प्रदेश में उत्तर प्रदेश और उत्तराखन की तमाम एहम खबरे आपको दिखाएंगे शुरुबात उत्तर प्रदेश की कुछ महत्पुन खबरों के साथ राजी लोक प्रशास्तन संस्थाओं को की इंद्रीय मंत्री जितेन सिंख शामिल हुए, मुख्यमंत्री योग्या अधितिनात ने बताया कि उत्तर प्रदेश में कई सालों से भरती प्रक्रिया रुकी पड़ी थी लेकिन यूपी सरकार ने सारी भरतियां कराई हैं सीयम ने कहा कि उत्तरप्रदेश में कुंभ का आयुजन हुआ था जिसमें पलिस की चबी में सुधार हुआ है मैंने जब उत्तरप्रदेश पुलिस भरती बौर्ड से इसकर के बारे में पोचा कि आखिर ये स्टे का कारण क्या है तो प्राइब का कोट यह लगाई है तो मैंने ज इसका निस्तार्ण प्यों की हुआ है मे किर अब इसमय करें और हमें नु स्वह फित कि Do नियाले ने देखा पर्मिशन दी और हम लोगों ने पूरी पारदर्सी तरीके से इस ट्रेन की प्रकरिया को आगे बढ़ाया हमारे पास ट्रेनिंग सेंटर नहीं थे हमने अपनी ट्रेनिंग छंपता को बढ़ाया मिलेटरी, पैरा मिलेटरी और अने राज्यों के प्रसिक्षन के इंदरों को भी इसके साथ जोड़ा और हम लोग चार वर्स के अंदर पुलिस भरती की इस पूरी प्रकरिया को जो लगभग 12-15 वर्सों से लंबित पड़ा हुआ था इस पूरी प्रकरिया को हम लोगों ने संपन्न किया इससे पहले मुख्यमंत्री योग आदितनाथ मेरट के सरदार पटेल कृशी विश्विद्याले में आवजित हो रहे कि सरदार पटेल कृशी विश्विद्याले में मंच पर सरस्वती वंदना से कारिक्रम का शुभारम हुआ और योगासन के साथ रामायन का पार्ट भी किया गया ऐसी के साथ विवस्था और सुरक्षा के साथ मंच पर आउजित होने वाले संस्कृतिक कारिक्रमों को लेकर भी विशेश तैयारी देखने को मिली उत्रप्रदेश सरकार में श्रम कैबिनेट मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य ने अकिलेश के बयान पर पलटवार किया उन्हें कहा कि पूर्व की सरकार निकम्मी थी जो विकास कारे नहीं कर रही थी उन्हें ये कहा कि बीजेपी सरकार ने उत्तरप्रदेश में कागजी नहीं जमीन पर काम किये अगर पूरा नहीं कर पाए तो निकम्मापन पुर्वती शरकार का है और उन्हें तो मुझे बदाई देनी चाहिए हमारी शरकार को बदाई देनी चाहिए कि जो काम हो नहीं कर पाए समाधवादी पार्टी के राच्ट्री अध्यक्ष अकलेश यादवन ने मुझळ सभा में मुक्रमंतरी योगी अधितिराक पर सीधा हमला बोला कहराना के पलायन के मुद्दे पर सीम योगी को घेरते हुए कहा कि अगर बाबा मुख्यमंत्री ने उत्तराखंड से पलायन न किया होता तो आज यूपी के पांच साल बरबाद ना हुए होते जन्सभा को संबोधित करते हुए अखिले शादव ने कहा कि अभी आये थे बाबा मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री कम से कम उन्हें अपना घोशना पत्रतों पढ़ना चाहिए जो सरकार है उसको बदलने के लिए जन्ता ने अपना फैसा ले लिया है अब कोई रोग नहीं सकता बदलाब होना तेह है और इस बार तो किसानों ने इस बार किसानों ने गरीबों ने तेह किया है कि इस भारती जन्ता पार्टी का सफाया कने का काम करेंगे और मैं कह सकता हूँ कि बाइस जो बाइस अगली साल होने वाली है किसानों का इस वार इंकलाब होगा और बाइस में बदलाब होगा कोई रोक नहीं सकता अभी तो बहुत सारे गड़बंदन भी होने हैं समाजवादी पार्टी का गड़बंदन होने जा रहा है कई दलों को साथ लिया है और बहुत जल्दी और दलों के साथ भी आने वाले समय में गड़बंदन होगा लगातार समाजवादी पार्टी जोड रही है लोगों को जहां हमारे किसान लड़ रहे हैं लगातार संगर्ज कर रहे हैं समाजवादी पार्टी का पूरा समर्थन किसानों को है और लगातार हम लोग इन काले कानूनों का बरोध करेंगे और तब तक बरोध करेंगे जब तक भारती जन्ता पार्टी इन कानूनों को बापस नहीं लेने इन काले कानून वो लागू होने से क्या किसानों का भला हो जाएगा क्या काले कानून जो लागू हो रहे हैं हमारे किसानों का भला नहीं होगा उनसे बहुत दावा करते हैं कि कानून वे बस्ता ठीक ही है बताएं मुखमती जी पूरे देश में कहीं भी पुलिस किसी की हत्या कर रही हो तो बताओ और एक उधारण नहीं हम कही उधारण उत्तपदेश के दे सकते हैं जहां पर बीजेपी की सरकार में निर्दोस लोगी हत्या हो गई कौन भूल जाएगा गोरकपुर एक वैपारी अपने साथियों के साथ कारोवार और गोरकपुर को घूमने गया था उससे नहीं पता था कि गोरकपुर में क्या हो जाएगा उसके साथ एक वैपारी कानपुर का अपने कारोवार की ले करके और गोरकपुर को देखने गया रात में पुलिस आई ही, उसके कमरे में पूस्ताच के बहाने, इतना मारा इतना मारा, कि उस विपारी की वही जान चली गई, जब आज आपके भीश माया हो, तो कलगी घटा भी सोच लो, एक नौजमान को पुलिस उठा ले गई, और उसको इतना मारा थाने में, पुलिस ते पितनान यह किया है कि उस नजमान की जhanded चली गई अगर कोई दोसी है उसके लिए तो भात जिन्ता पार्टे जोसी है इस नॉजमआन की जन जाने के लिए ये दो खटनाएं नहीं अगर आकड़े देखें मुख्मन्ती जी हम तो सोचते थे हम तो सोचते थे कि आपके पास सो बड़े जहनता लोग है आप तो हर चीज में नदर रखते हो कभी नेशनल हुमन राइट कमिशन का डाटा मगवाना कभी नेशनल हुमन राइट कमिशन के डाटा मगवाना कि अगर सबसे ज़्यादा अन्याय जन्ता पर कहीं हो रहा है तो उत्त प्रेज में भादी जन्ता पार्टी की सरकार में अन्याय हो रहा है प्रसपा की परिवरतन रत यातराज गोरखपुर पहुंची यहां प्रसपा अध्यक्ष शिवपाल यादव का पार्टी कारिकर्ताओं ने स्वागत किया इस ज़रान अध्यक्ष भात करते हुए शिवपाल यादव ने सफपा अध्यक्ष खिलेश यादव के साथ गडबंधन के सवालों पर बड़ी चालागी से अपनी राय रखी है। शिवपाल ने कहा अगे इंतिजार अभी सभी कर रहे हैं, बात हो रही है। हमारे पीछे जितने लोग खड़े हैं, उनके सीटों पर महर लग जाएगी, तो फिर हो जाएगा गडबंधना है। अभी अपने बुला हम मंच से की बिले भी करने के लिए हैं। काजगंच से खबर जहां पुलिस का एक ऐसा कारणामा सामने आया है, जिसे जानकर आप हैरान रह जाएगे। जान ही नहीं बलकि परिशान भी हो जाएगे। मामला ये है कि जेल में बंद एक आरोपी जैकेट की टूपी में लगी रसी से फासी लगा बैठा। और वो भी टौइलेट में लगी तूटी से लटक कर। क्या है ये पूरी कहानी देखिए। गोरकपुर कांड अभी भूले तो नहीं है। जिसमें व्यापारी को मारने का दाग खाकी के उपर आया। अगर भूल गए हैं तो कासगंज आईए। और एक बार फिर देखिए उत्तरप्रदेश पुलस का अजब गजब कारनामा। जी हाँ कारनामा। ऐसा कारनामा जिसका सिरपैट समझना बहुत दूर की कोड़ी है। असल में उत्तरप्रदेश के कासगंज जनपद में एक नाबालित लड़की को भगाने के आरोप में पूश्ताश के लिए लाए गए बाईस साल के अलताफ की कासगंज कोतवाली के हवालात में मौत हो गए। अब कहानी में ट्विस्ट और पुलिस की थ्योरी दोनों समझिये। अलताफ ने टॉलेट जाने के बाद हवालात के टॉलेट में ही जैकेट के हुट के नाड़े से फासी लगाई गई है। और नल से जमीन की दूरी मात्र धाइप पे। अब मरने वाले की कदगाटी को भी समझ लीजिए। मरने वाला यूवग जिसकी लंबाई पांच फिट छेंच के करीब रही। अब आप सोचेंगे कि आकिरकार ये माजरा क्या है। तो हमारी सलाम मानिये तो दिमाग ना ही लगाईए। क्योंकि ये उत्तर प्रदेश की अतिहोनहार पुलिस है। ये इंसान को बिस्तर से गिर कर भी मरा हुआ बता सकती है। धाई फिट के नलकी तो बात ही क्या है। और ये सैंटिफिक ट्योरी पेश करने वाला कोई याम वर्दिधारी नहीं है। बलकि IPS अफसर रोहन बोत्रे हैं जिनोंने इसे बकायदे एक्स्प्लेन भी किया है। साहब 2016 बैट के अफसर हैं और कास गंज में पुलिस कप्तान बनने से पहले आगरा में SP सिटी के पतपर तैनाथ थे। मामले को गंभीरता से लेने की तेजी इतनी की कोतवाली इंस्पेक्टर, कास गंज सहीत दो सब इंस्पेक्टरों और एक हैट कॉन स्टेबल, एक सिपाही को तकाल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया। लेकिन परिजनों का आरो पलक कहानी बयां करता है। अभी तक इस पूरे मामले में कोई तहरीर तक नहीं ली गई। पोस्मोचम रिपोर्ट में हैंगिंग लिक उठा है। शरीर पर कोई भी चोट के निशान नहीं पाए गए। पिता का कहना है कि वर्दी वाले साहब ने डरा कर गलत बयान लिखवाया है। उन्हें उचित जांच और कारवाई चाहिए। सवाल कई सारे हैं लेकिन जवाब नदारत और कब तक नदारत ये कहना मुश्किल है। क्योंकि लगभग पांच पुलस कर्मियों के सस्पेंशन के साथ कारवाई की तीशरी हो चुकी है। और इससे आगे देखने को मिलेगी तो सिर्फ वर सर्फ सियासा। जनता टीवी के लिए डैस्क से पूजा मुहन पांडे की रिपोर्ट। तकास गंच के हवालात में हुई अलताफ की समौत के बाद से राजनितिक हलचल भी बट रही है। अलताफ के घर आज सुबा से ही राजनितिक दल के डेलिगेशन से पहुँचने शुरू हो गए। आज सुबा जहां सबसे पहले समाधवादी पार्टी का डेलिगेशन परिवार से मिला तो वहीं दो पहर में कॉंग्रेस पार्टी के हर्याना प्रदेश कॉंग्रेस प्रभारी विवेक बंसल सहित पांच लोगों की टीम अलताफ के परिवार से मिलने के लिए पहुची इस बीच अपने किताब को लेकर विबादों में भसे पूर्व के इंद्रिय मंत्री और कॉंग्रेस के बिच्ट नहीं था सलमान खुरशीद भी अलपताफ के परिजनों से मिलने पहुचे His उन्हें अलताफ के परिजनों को सांत्य $ वरान सल्मान खुरखीद ने बताये कि अटाव के साथ बहुत धथना जंग न्याय दलाने के लिए सुप्री También thank my जाएगी तो इसके साथ के लाली स्बलेटन में इतना है लेकिन खबरे और अबडेट्स का सिलसे लगातार जारी रहेगा नमस्का जाएगी जाएगी धना है नमस्के लगाणी ओजाएगी अमस्केस लगातार जाएगी टारी रहे लेकिन इतना है लेकिन खबरे लेकिन अरी रहेगा प्रिक्राइगी